राज्य की उपराजधानी nagpur के लिए एक बेहद ही सकारात्मक खबर है। हत्या के लिए कुख्यात उपराजधानी में पिछले एक माह में हत्या का कोई मामला दर्ज नहीं किया गया, जो अपने आप में ही एक सुखद खबर है। इस पर बात करते हुए पुलिस आयुक्त अमितेश कुमार ने कहा कि नागरिकों का विश्वास जीतने में पुलिस कामयाब रही, जिसका नतीजा ये निकला कि शहर में फ़रवरी माह में एक भी हत्या की वारदात सामने नहीं आई।
बीते एक लंबे अंतराल से nagpur शहर को क्राइम कैपिटल के नाम से जाना जा रहा है। महाराष्ट्र की उपराजधानी nagpur अपनी हत्याओं के लिए कुख्यात है। पिछले साल राष्ट्रीय अपराध रिकॉर्ड ब्यूरो के अनुसार nagpur देश के सबसे अधिक हत्या वाले शहरों की सूची में सबसे ऊपर था, जिसके कारण पुलिस प्रशासन पर कई सवालिया निशान खड़े हुए थे। हालांकि अब पुलिस प्रशासन समेत शहरवासियों ने एक राहत की सांस ली है। एक और जहां पिछले कुछ महीनों में nagpur में कई हत्याकांड हुए, जिन्होंने nagpur पुलिस और उनके काम करने के तरीकों पर सवाल खड़े किए हैं, लेकिन फ़रवरी का महीना एक राहत की खबर लेकर आया है। पुलिस आयुक्त अमितेश कुमार ने जानकारी दी कि फ़रवरी के महीने में शहर में एक भी हत्या नहीं हुई, जिससे हर किसी ने राहत की सांस ली। बता दें कि कई सालों में पहली बार nagpur शहर में पूरे एक महीने में एक भी हत्या का मामला दर्ज नहीं किया गया, जो एक बहुत बड़ी बात है।
हाँ, ये सही बात है कि nagpur शहर में जो बॉडी ऑफेंसेस है और मर्डर्स है, इसका प्रमाण ओवरऑल ज़्यादा रहा है, हिस्टोरिकली ज़्यादा रहा है। एवरेज में अगर 30 साल की भी फिगर देखी जाए तो प्रत्येक वर्ष अंदाज़न 100 मर्डर्स होते हैं, 8 to 9 murders every month होते हैं। और एक नॉर्मली एक टीका nagpur के बारे में किया जाता है कि यहाँ पे ये क्राइम कैपिटल है और बहुत सारे गुने होते हैं। हमने पिछले एक साल में बहुत सारी उपाय योजना हमने शुरू की है। MPDA के अंतर्गत जो बड़े बड़े क्रिमिनल्स हैं उनको डिटेन किया गया है। गैंग्स और ऑर्गेनाइज्ड जो सिंडिकेट्स हैं उनके विरुद्ध MCOC अंतर्गत बहुत बड़े पैमाने पे कार्रवाई की गई है। अवैध धंधे जो हैं इस प्रकार के लोगों के विरुद्ध कार्रवाई की गई है। तड़ीपार बहुत सारे लोगों को किया गया है। ये सब और बीट पुलिसिंग, जो पुलिस स्टेशंस को छोटे छोटे एरिया में डिवाइड करके इफेक्टिव बीट पुलिसिंग की सिस्टम शुरू की गई। और ये सभी उपाय योजना से पिछले 5-6 महीने में क्राइम की trend overall decreasing declining trend दिख रही है। और इसमें सबसे बड़ी सफलता की बात है कि पहली बार ऐसा हुआ है कि कोई एक महीना हो जिसमें एक भी मर्डर शहर में नहीं हो। ये फरवरी महीना में इसको अचीव करने में nagpur शहर पुलिस को यश मिला है। इसके लिए शहर पुलिस के सभी वरिष्ठ अधिकारी, सीनियर PIs और विशेष करके जो ग्राउंड लेवल पे काम करते हैं वो हमारे कांस्टेबल्स इसके श्रेय के भागीदार हैं। और जिस प्रकार की सपोर्ट nagpur शहर की जनता की मिली है, सभी घटक के लोगों की सपोर्ट मिली है। इसका ये परिणाम है कि हम आज ज़्यादा मोटिवेटेड हैं और ये एक नॉर्मली जो nagpur को क्राइम कैपिटल करके जो ओळख है उसको वाइप आउट करने में, उसको पोंछने में हमको यश मिला है और इस ट्रेंड को हम आगे कंटिन्यू करना डेफिनेटली ये हमारे लिए चैलेंज रहेगा। लेकिन हमें विश्वास है कि सबके सहकार से और हमारे पूरे टीम जो है, हमारे अधिकारी और कर्मचारी, इनकी जो कड़ी मेहनत शुरू है वो मेहनत आगे भी इसी प्रकार के रिजल्ट देती रहेगी।
इस वक्त बात करते हुए पुलिस आयुक्त अमितेश कुमार ने कहा कि नागरिकों का विश्वास जीतने में पुलिस कामयाब रही, जिसका नतीजा ये निकला कि शहर में फ़रवरी माह में एक भी हत्या की वारदात सामने नहीं आई। फ़रवरी माह मर्डर फ्री मंथ होना सचमुच एक अच्छी बात है और ये पुलिस प्रशासन द्वारा संचालित की गई योजनाओं को भी दर्शाता है। कैमरा पर्सन अखिलेश भारद्वाज के साथ दिशा अटवा, BCN news, Nagpur.